हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में सर्च और इंडेक्सिंग प्रॉब्लम को ट्रबल शूट कैसे करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सिस्टम पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में सिस्टम टैब नहीं सेलेक्ट होगा तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा ट्रबल शूट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे अदर ट्रबल शूट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा Search And Indexing. इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे रन लिखा होगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे रन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से प्रॉब्लम को डिटेक्ट करना शुरू कर देगा। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपके केस में क्या क्या प्रॉब्लम है, यहाँ पे उस प्रॉब्लम को आप टिक मार्क कर दीजिएगा। आपके केस में जो भी प्रॉब्लम है यहाँ पे उसको टिक मार्क कर दीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं इसको फिक्स करना शुरू कर देगा। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे try this repair as administrator, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से फिर से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे आपको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं इसको रिपेयर करना शुरू कर देगा और इस प्रॉब्लम को फिक्स कर देगा। फिक्स करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे टिक मार्क लगा हुआ आ जाएगा। इसका मतलब इस प्रॉब्लम को फिक्स कर चुका है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, एक बार सिस्टम को रीस्टार्ट कर लीजिएगा। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा, आपका जो भी प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व हो जाएगा। यदि मान लीजिए रीस्टार्ट करने के बाद भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप डेस्कटॉप के ऊपर आइकन होगा या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक करके आप यहाँ पे सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके कंट्रोल पैनल ओपन कर लीजिएगा। ओपन होने के बाद यदि आपके केस में भी इस तरह से दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको लार्ज आइकन के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा इंडेक्सिंग ऑप्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एडवांस दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा ट्रबल शूट, इसके नीचे आपको दिख जाएगा यहाँ पे रिबूट करने के लिए, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते हैं इसको रिबूट करना शुरू कर देगा। तो यहाँ पे आपको टाइम भी लग सकता है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको वेट करना है जब तक हंड्रेड परसेंट कंप्लीट नहीं हो जाता है तब तक यहाँ पे आपको वेट करना है।
कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आपको कंप्लीटेड लिखा हुआ आ जाएगा, इसका मतलब ये कंप्लीट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। आपको सिस्टम को जरूर रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपका जो भी प्रॉब्लम होगा वो फिक्स हो गया होगा। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.